जूते के फीते बान देंगी समा, समा हाँ मा, मैं तयार हूँ, चलो वेद बस आ गई मा घर के सारे कामों के बोध से दबी रहती है पर न जाने क्यों पापा उनकी कोई मदद नहीं करते मैं जानती हूँ कि पापा अफस जाते हैं लेकिन मा तो घर की सपाई भी करती है सभी के लिए खाना पकाती है और फिर ओफस भी जाती है मुझे इस बारे में इशा माम से बात करनी चाहिए धन्यवाद बच्चों, आज की क्लास खत्म होती है अगर तुम्हारे कोई सवाल हो, तुम मेरे पास आओ मैम, मेरी मा मेरी और मेरे भाई की मदद करती है स्कूल के लिए तयार होने में और वो हम सब के लिए खाना भी बनाती है और फिर ओफस भी जाती है मुझे हर शाम अपनी मा को ऐसे ठके वे देखना अच्छा नहीं लगता क्यों वो सारे दन अकेले काम करती है क्यों नहीं मेरे पापा उनकी मदद करते है क्या केवल महिलाई ही घर का काम करती है समा, मैं बहुत खुश हूँ कि तुमने इस पर ध्यान दिया और तुम मुझसे इस बात पर चर्चा कर रही हो यह सही नहीं है कि केवल महिलाएं घर का काम कर सकती है एक व्यक्ति के लिंग और जेंडर का उसकी भूमिका और जिम्मेदारियों से कुछ भी लेना देना नहीं होता घर को चलाने में हर एक व्यक्ति को योगदान देना चाहिए और घर का काम साथ मिलकर करना चाहिए समा लिंग एक जैविक पहचान है जो कि उन शरीर के अंगो पर आधारित होता है जिसके साथ हम पैदा हुए है ओके मैम और जेंडर क्या होता है जेंडर के तहट समाज हमारे जैविक लिंग के आधार पर हमसे ये उमीद करता है कि हम कैसे व्यवहर करें उधारण के तोर पर ये सामाने रूप से स्वीकृत है कि महलाओं को घर का सारा काम करना चाहिए मैम बिल्कुल ऐसा ही मेरे घर में हो रहा है और मुझे लगता है कि ये गालत है सही कह समा ये बिल्कुल ठीक नहीं है और ये महत्वपूर्ण है हम ऐसी चीजों पर सवाल उठाएं जिन्हें स्टीरियो टाइप कहते हैं शाइद तुम ये जानती होगी कि दुनिया के ज्यादा तर शेफ्ट पुरुष है और उन्होंने इस स्टीरियो टाइप को तोड़ा है कि केवल महलाई खाना पका सकती है इसी तरह मैरे कॉम जो के एक बॉक्सर है उन्होंने ये दिखाया है कि महलाई भी लड़ सकती है और वे भी उतनी ही मजबूत होती है ये कुछ उधारन है जिनको तुम ध्यान में रख सकती हो और अपने दोस्तों और परिवार से शेयर कर सकती हो धन्यवाद मैम मैं अपने मम्मी और पापा से चर्चा करूंगी और जब भी मैं ऐसा कुछ अपने आसपस होते देखूंगी इन बातों पर सवाल उठाऊंगी पद्मा, क्या डिनर तयार है? और मैं सोच रहा था कि तुम हम सब के लिए कुछ खाना बना लो ताकि हम ट्रेन में भूखे ना रही ठीक है सही कहा समा ये बिल्कुल ठीक नहीं है और ये महत्वपूर्ण है हम ऐसे चीजों पर सवाल उठाएं जिन्हें स्टीलियो टाइप कहते हैं वेद, वेद हाँ दीदी, आया पापा, क्या मैं आपसे कुछ पोच सकती हूँ? बिल्कुल समा, बोलो क्या बात है? आप मा की घर के कामों में मदद क्यों नहीं करते? मैं दिन भर ऑफिस में काम करता हूँ और जब वापस आता हूँ तो ठका होता हूँ तब मैं टीवी देखना और आराम करना पसंद करता हूँ लेकिन मा भी तो ऑफिस जाती हैं पर तब भी वो घर वापस आकर खाना बनाती है और घर साफ करती है और अन्य घरेलू काम करती है समाथ तुमसे ये सब बात है किसने कही? हर घर में मा खाना बनाती है और घरेलू कारे करती है यह हमारे समाज में सामान्य है और इसमें कुछ भी गलत नहीं है नहीं पापा, ये गलत है. मेरी टीचर ने भी ऐसी मान्यताओं के बारे में बताया था, जो कुछ स्थितियों में एक लिंग को दूसरे से अधेक शक्तिशाली बनाते हैं. हम सब के लिए खाना बनाना मा का कर्तव्य नहीं है. मैम ने कहा था कि हम सब को एक साथ मिलकर काम करना चाहिए और एक दूसरे की मदद करनी चाहिए. हाँ समा, मैं समझ गया हूँ कि जो तुम्हारी टीचर ने कहा वो सही है. मुझे मेरी गलती का एहसास हो गया है. मैं तुम्हारी मा की खाना बनाने में मदद करूँगा और कल शिमला जाने के लिए बैक भी पैक करूँगा. धन्यवाद बेटा, ये बताने के लिए कि मैं क्या गलत कर रहा था. ये केवल एक उदाहरन है उसके घर का, जहां सभी लिंके लोगों के साथ समान व्यवार नहीं होता है. इसलिए रूडियों को संबोधत करना और इनके बारे में बात करना ज़रूरी है. जैसे मैंने अपने घर में इस समस्या के बारे में की, वैसे हर किसी को करनी चाहिए. इसमें डरे हुए क्यों लग रहे हो? दीदी, मैं इनसे बहुत डरता हूँ. ये लोग कौन है? वेद, इसमें डरने की कोई बात नहीं है. ट्रांसजेंडर हमारे जैसे लोग हैं, जो अपने जैविक लिंक के आधार पर सौपेगे जेंडर की भूमिका से पैचाने नहीं ज इसलिए डरने की जरूरत नहीं. लेकिन दीदी, वो सब के पास क्यों जा रहे हैं? समाज ट्रांसजेंडर को समान मौके नहीं देता है, जिसकी वजह से उनको अपनी दैनिक जरूरतों को पूरा करने में चुनोतियां आती है. इसलिए वो लोग उसे पैसे मांगते हैं. मा, पापा, क्या हम उनकी मदद कर सकते हैं? अभी तुरंत ये सब बंद करें. हर एक व्यक्ति जैसा बनना चाहें, वैसा बंद कर जीवन जीने के लिए स्वतंतर है. आप सब लोगों को इनसे माफी मांगनी चाहीं और दोबारा बिल्कुल ऐसा नहीं करना चाहीं. हम अपने ग सीखना चाहीं और लोग जैसे भी हैं उनको स्विकार करना चाहीं. हर एक परिवार एवं समाज में लिंग समानता अतियावशक है. बच्चे के अभी भावक उनके पहले रोल मॉडल होते हैं. यह महत्वपून है कि माबाप घर के कारें को साथ मिलकर करें और अपने ताकि वो और ज्यादा जानकार लिंग उत्तरदाई और सम्मान जनक बने. लिंग, जेंडर, जाति, धर्म, सामाजिक, आर्थे या शैक्षनिक स्तर से परे सभी के बीच में आपसी सम्मान होना चाहिए. यह महत्वपून मूल्य लेंगिक समता आधारित समाज के निर्मान क की मजबूत नीव बनाते हैं.